ये आकाशवाणी है। Samayiki में प्रस्तुत है आधार के विभिन्न आयाम और संभावनाओं पर चर्चा। इसमें भाग ले रहे हैं UIDAI के CEO doctor A B Pandey और पत्रकार मनोज गैरोला।
भारत सरकार के आईसीटी के सबसे सक्सेसफुल प्रोजेक्ट्स में से एक है आधार। आधार ने एक बहुत ही बड़ा माइलस्टोन अचीव किया है। हमारे देश में 111 करोड़ लोगों के पास आधार कार्ड हो गए हैं। देश की टोटल पॉपुलेशन 125 करोड़ की है। उसमें से 111 करोड़ के पास होने का मतलब है कि काफी बड़ी जो संख्या है, 80 परसेंट से ऊपर लोगों के पास आज आधार कार्ड है। और ये आधार कार्ड जब शुरू हुआ था 2010 में, मिस्टर पांडे उस समय UIDAI में डीडीजी थे और आज CEO हैं। जिस समय उन्होंने शुरू करा था तो क्या-क्या चैलेंजेस आए थे और क्या उस समय उन्होंने सोचा था कि 111 करोड़ लोगों को इतने कम टाइम पे ये आधार कार्ड दे पाएंगे?
ये प्रोग्राम जब हम लोगों ने शुरू में जब लॉन्च किया था और 2010 में जब पहला आधार कार्ड दिया, उस समय देखिए कि देश में स्थिति क्या थी। देश में अनेक तरह के स्टडी किए गए थे और उसमें ये निकल के आया था सामने कि करीब टू थर्ड लोग ऐसे थे देश में कि जिनके पास कुछ एक क्रेडिबल identity नहीं थी और उनको अगर कोई भी अगर कहीं पर भी सर्विस लेना हो या किसी तरह की अगर सुविधा लेनी हो, यदि राशन कार्ड बनवाना हो या कहीं पर बैंक अकाउंट खोलना हो, हर जगह एक ही सवाल पूछता था कि आप कौन हैं, और इसका उत्तर उनके पास रहता नहीं था क्योंकि उनके पास कुछ एक क्रेडिबल identity डॉक्यूमेंट था ही नहीं उनके पास। उस समय में यह फैसला लिया गया कि भारत के जितने भी निवासी हैं सभी लोगों को एक credible non duplicable biometric based identity दिया जाए। नॉन डुप्लीकेबल इसका मतलब कि एक आदमी को एक से ज्यादा identity मिलेगा नहीं। तो इसकी परिकल्पना की गई थी, इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था और आज बहुत ही हर्ष की बात है, 125 करोड़ के आसपास इस देश की आज आबादी होगी और आज करीब करीब 111 लोगों को हमने आधार दे दिया।
इतने बड़े पैमाने पे इस आधार कार्ड को लॉन्च करना, उसमें सबसे बड़ा चैलेंज रहा होगा लोगों को इसके बारे में बताना। तो आपने क्या-क्या प्रोग्राम करे, कैसे आप लोगों ने उन लोगों को इसके बारे में जागरूक किया?
देखिए, इतने बड़े प्रोग्राम को चलाने के लिए दो चीजों की आवश्यकता थी। एक तो एक मैसिव अवेयरनेस कैंपेन, हम लोगों ने हर तरह के प्रसार माध्यम से, अखबार हो, टेलीविजन हो, सोशल मीडिया हो या नुक्कड़ नाटक हो, स्कूल में ड्रामा हो, हर तरह के प्रसार माध्यम के द्वारा और हर तरह की एजेंसी के द्वारा, इसमें banks, state government, cooperative societies, सभी के माध्यम से हर गांव तक हम पहुंच करके लोगों को ये बताने की कोशिश की कि आधार उनके फायदे की चीज है और ये आधार उनकी identity है जो कि जीवन भर रहेगी, इसमें कोई एक्सपायरी डेट नहीं है कि इस तारीख तक ही वैलिड है। उसको हमने बिल्कुल निःशुल्क किया था कि आधार इनरोलमेंट के लिए किसी को एक पैसे देने की जरूरत नहीं है और आज भी निःशुल्क है आधार का इनरोलमेंट। दूसरा हम लोगों ने क्या किया कि ये पूरा आधार का जो इनरोलमेंट का जो प्रोसेस है इसको इतना हमने सरल बनाया कि इस पे लोगों को इनरोल करना बड़ा आसान हो गया। हमने कोई एक लंबा चौड़ा, कोई एक बहुत बड़ा फॉर्म और तरह तरह के कागज की जरूरत हो, ऐसा कुछ सिस्टम हमने बनाया नहीं। हमने कहा कि वो आदमी अपना आकर के नाम बता दे, अपना पता बता दे, अपना जन्म की तारीख बता दे और एक प्रूफ ऑफ identity और एक प्रूफ ऑफ एड्रेस इतना दे दे और अपने दसों उंगलियों का निशान दे दे और दोनों आंख का आइरिस दे दे। उसका फोटोग्राफ भी हम वहीं खींच लेते थे हम। बस इतना ही करना था। और हमने कहा क्या कि इसके लिए किसी सेंटर पे भी जाने की जरूरत नहीं है, हम गांव गांव में जाकर के वहां पर हमने कैंप लगाया, स्कूलों में हमने कैंप लगाया, कॉलेजों में कैंप लगाया, आंगनबाड़ी में हमने कैंप लगाया, जिससे कि लोगों को अपने गांव में ही या बच्चों को अपने स्कूल में या आंगनबाड़ी में ही उनको इनरोलमेंट कर लिया जाए, ऐसी व्यवस्था की। तो चूंकि ये पूरी प्रक्रिया इतनी सरल थी और निःशुल्क भी था और लोगों के लिए भी बड़ा कन्वीनियंट था कि उनको कोई बहुत ज्यादा कागज इकट्ठे नहीं करने पड़े और इसके क्या फायदे हैं ये हम पहले ही बता चुके थे लोगों को, इसलिए ये सब इतना हम काम कर पाए।
एक तो देखिए, जैसे आपने बताया कि आधार एक बारी बन जाता है तो पूरे जिंदगी भर के लिए वही आधार कार्ड वैलिड है और जो भी सुविधाएं उसके साथ गवर्नमेंट की एसोसिएटेड हैं वो हमेशा ही उसके साथ ही रहेंगे। लेकिन अभी हमने देखा कि जब भारत सरकार ने 500 और 1000 रुपए के नोट बंद करे तो जो वर्कर है जो अपने होम स्टेट से, जैसे उत्तर प्रदेश या बिहार से दिल्ली, बॉम्बे जैसे शहरों में काम करने आता है थोड़े टाइम के लिए, छह महीने एक साल, और वो वापस चले जाता है। जब उसने यहाँ अपना बैंक अकाउंट खोलने की कोशिश करी इस आधार के सहारे, तो जो सरकारी बैंक थे उन सरकारी बैंकों ने भी उनके अकाउंट उस आधार के बेसिस पे बैंक अकाउंट खोलने से मना कर दिया। तो ऐसा क्यों है? क्या उनके पास, बैंक के पास प्रॉपर इंस्ट्रक्शन नहीं थे या फिर क्या इसके पीछे कारण?
मेरा तो स्पष्ट मानना है कि अगर ऐसा हुआ है तो ऐसा ये गलत हुआ है, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बड़ा स्पष्ट इसमें निर्देश दिया हुआ है कि अगर किसी के पास आधार कार्ड है और भले ही एड्रेस कहीं दूसरे स्टेट का हो या दूसरे जगह का हो, उसे अगर कहीं दूसरे जगह पे गया हुआ है तो वहां पर उसके बैंक अकाउंट खोलने चाहिए, प्रोवाइडेड या तो उसके पास नए जगह का कुछ एक एड्रेस का प्रूफ हो या एड्रेस का प्रूफ नहीं हो तो उससे एक कागज पर लिखवा ले, एक डिक्लेरेशन ले ले, सेल्फ डिक्लेरेशन कि मेरा अभी का पता यहाँ पर है और मेरे पास ये आधार कार्ड है, आधार कार्ड में एक दूसरा एड्रेस है, अभी का मेरा पता ये है। इसके बेसिस पे बैंक को वहां पर अकाउंट खोल देना चाहिए। इसके बारे में आरबीआई के बड़े स्पष्ट निर्देश हैं। बैंक के जो उच्च अधिकारी हैं उनके नजर में ये बात लाऊंगा मैं और उनको मैं अवश्य बताऊंगा कि इस तरह से अगर लोगों को परेशानी हो रही है because of lack of information at the some of the branch managers level, तो ये सब जानकारी उनको सही तरीके से दें, आरबीआई के जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो दें, जिससे कि लोगों को बैंक अकाउंट खोलने में परेशानी न हो। अगर उनके पास आधार कार्ड है तो उनके अभी के एड्रेस पे, भले ही वो अभी के एड्रेस आधार कार्ड पे चढ़े हो या ना हो, उनका बैंक अकाउंट खुलना चाहिए उस नए एड्रेस पर।
लोगों को जो डर रहता है कि काफी सारा डेटा इस आधार के कारण सरकार के पास एक आम नागरिक का है, तो उसकी क्या सिक्योरिटी है?
मैं बड़ा स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि आधार के पास सभी तरह के डेटा नहीं है। भले ही आधार का उपयोग अनेक क्षेत्रों में हो सकता है, बैंकिंग के लिए आधार का उपयोग किया जा रहा है, पहल जो सरकार का कार्यक्रम है जिसमें कि गैस सिलेंडर की सब्सिडी दी जाती है उसमें उसका उपयोग हो रहा है, मनरेगा में हो रहा है, स्कॉलरशिप में हो रहा है, इनकम टैक्स के रिटर्न में भी हो रहा है, अनेक जगहों पर इसका उपयोग किया जा रहा है। तो कुछ लोगों के मन में ऐसा भ्रम हो सकता है कि ये सब पूरा हमारा इंफॉर्मेशन एक आधार के पास जा रहा है। तो मैं इसके बारे में स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि ये बिल्कुल गलत है, उनका ऐसा सोचना गलत है, because कि आधार के पास ये सब इंफॉर्मेशन कभी आता ही नहीं है। आधार के पास तो उन्होंने इनरोलमेंट के समय जो उन्होंने इंफॉर्मेशन दिया था कि अपना बेसिक नाम, पता इत्यादि प्लस उनके बायोमेट्रिक्स जो मेरे पास आए, और जो बाकी जो इन्फॉर्मेशन है जैसे इनकम का इन्फॉर्मेशन है, बैंक अकाउंट का इन्फॉर्मेशन है, उनका प्रोफेशन का इन्फॉर्मेशन है, वो अलग अलग एजेंसी के पास रहती है, वो आधार के पास आती ही नहीं है। तो इसलिए एक सोचना कि ये सब पूरी पूरा डेटा आ गया आधार के पास और इसलिए अगर कोई ब्रीच हुआ डेटा तो हमारा डेटा चोरी हो जाएगा या उसकी प्राइवेसी उससे भंग हो जाएगी, ऐसा सोचना गलत है।
एक और जो मुद्दा है वो ये है कि आधार एक पहचान पत्र तो है, एक पहचान तो देता है, लेकिन ये इस बात को प्रूफ नहीं करता कि ये देश के नागरिक हैं। तो नागरिकता और पहचान पत्र, इसमें अंतर क्यों है?
देखिए, ये जो हमने अंतर रखा है वो बड़ा सोच समझ करके अंतर रखा है, क्योंकि आधार का जो नया कानून हमारे जो संसद ने जो पास किया है उस कानून के तहत आधार कोई सिटीजनशिप का प्रूफ नहीं है। आधार सिर्फ ये दिखाता है कि वो इस भारत का निवासी है। भारत का निवासी यहाँ के सिटीजन भी हो सकते हैं या कोई अगर विदेश से अगर कोई वीसा लेकर के यहाँ पे आकर के रह रहे हैं लीगल तरीके से, तो वो भी इस देश के निवासी हैं। इन सबको आधार मिल सकता है आधार के कानून के तहत। और हमने आधार के कानून में बड़ा स्पष्ट लिखा है कि जस्ट इस कारण से कि किसी के पास आधार कार्ड है तो वो उसके बेसिस पर इस देश का नागरिकत्व क्लेम नहीं कर सकता है, वो सिटीजनशिप क्लेम नहीं कर सकता है। सिटीजनशिप क्लेम करना होगा तो इसके लिए एक दूसरी अथॉरिटी है, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया है, ये मिनिस्ट्री ऑफ होम के तहत ही आता है, वो वो उनके पास जाकर के अपना वो सिटीजनशिप सिद्ध करना पड़ेगा। आधार सिर्फ ये बताता है कि उस भारत का निवासी है और उसकी ये एक डिजिटल identity है।
आधार एक बहुत ही सक्सेसफुल भारत सरकार का प्रोग्राम है और अब कई सारी ई गवर्नेंस की सर्विसेज इसके साथ एसोसिएट हो रही हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में आधार कई सारे फैसिलिटीज के साथ सक्सेसफुल होगा, हर किसी के पास आधार कार्ड होगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिस्टर पांडे।
धन्यवाद।
Samayiki में अभी आप सुन रहे थे आधार के विभिन्न आयाम और संभावनाओं पर चर्चा। इसमें भाग ले रहे थे UIDAI के CEO doctor AB Pandey और पत्रकार मनोज गैरोला। ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इस कार्यक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें ईमेल कर सकते हैं। पता है A I R N S D talks at Gmail dot com. ये कार्यक्रम फिर से सुनने के लिए लॉग ऑन करें हमारी website news on A I R dot N I C dot I N.